अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. I hope आप ठीक होंगे और आज मैं आपके साथ Our Little Twins का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। स्टोरी पसंद आए तो like और कमेंट कर दीजिएगा और कमेंट आप क्यों ही नहीं करते। और जो मैंने पोस्ट शेयर की थी, मैंने कहा था जो आपके क्वेश्चंस हों आप पूछ सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है आप मुझसे बात करना ही नहीं चाहते। ठीक है, फिर ना करें। और कुछ लोगों ने बोला कि उन्हें xianwang मोमेंट्स देखने हैं, तो मेरे प्यारे बेबीज एंड बाबूज अभी तक हमारे xianwang के बीच में कोई इतना ज़्यादा प्यार मोहब्बत का बीज परवान नहीं चढ़ा, तो मैं कोशिश करूँगी उनके बीच में भी थोड़े से रोमांटिक मोमेंट्स को शामिल करूँ। और वैसे इस स्टोरी में दो दो कपल हैं तो हमें दोनों को बराबर टाइम देना चाहिए ना, ये तो नहीं विंग और वांगजी को बिल्कुल ही हम छोड़ दें या फिर लैनजैन और xian को छोड़ दें, दोनों को बराबर टाइम मिलेगा। सो थोड़ा सब्र रखिए, सबको सब कुछ मिलेगा। ओके, बहुत बातें हो गई, चले हम अपनी स्टोरी की तरफ चलते हैं। लैनजैन जो कि अब कॉलेज में आ चुका था और उसका मूड काफ़ी ज़्यादा ही ऑफ था। हाँ, तबीयत अब कुछ बेहतर हो चुकी थी, लेकिन जो कुछ उसके साथ कल हो चुका था उसके बाद तो उसका मूड ऑफ ही होना था। और अब शीना, मीना और जॉन उसके पास ही बैठे हुए थे, ये फ्री पीरियड था। क्या हुआ सैन, तुम इतने ज़्यादा चुप चुप क्यों हो? क्या तुम्हारे हस्बैंड ने तुम्हें टॉर्चर किया, उसने तुम्हें मारा? अरे नहीं, मारा तो नहीं है, लेकिन और बहुत कुछ कर दिया। ओह माय गॉड, क्या ही कर दिया उसने तुम्हारे साथ? शीना को एकदम से फिक्र होने लगी। अरे क्या ही कर दिया, मैं तुम्हें क्या ही बताऊं, मैंने सारे दिन काम किया, मैं इतना ज़्यादा थका हुआ था, मुझे बुखार हो गया, मुझे इतनी ज़्यादा भूख लग रही थी। हाँ तो फिर क्या हुआ, उसने तुम्हें भूख में खाने को नहीं दिया? अरे दिया ना, उसने क्या किया, उसने वो सारा का सारा मेरे मुंह में डाल दिया। ओह माय गॉड, जॉन तो जैसे एकदम से अब मुंह छुपा के उठी बैठा था। वो तीनों बहन भाई जो कि कुछ और ही समझ रहे थे। क्या सच में उसने वो सब तुम्हें खिला दिया? हाँ तो और क्या। और तुम लोग क्या ही मेरे हस्बैंड को बुरा समझ रहे हो, उसने मुझे दिया ना, उसने वो सारा का सारा मुझे दिया था। बकवास बंद करो, कैसी तुम शेमलेस बातें किए जा रही हो। मीना जो कि पूरे कानों तक रेड हो गई थी और वो तीनों तो आप उसकी बातों को किसी और ही और ही जगह पे लेके जा रहे थे। वैसे क्या वो वाइट था या ब्लैक? शीना को और ज़्यादा इंटरेस्ट हो रहा था। अरे प्योर ब्लैक था, पूरा ब्लैक था। हाँ वो नो, हाँ जैसा तुम्हारा हस्बैंड ब्लैक है वैसे ही होगा फिर। हाँ इतना भी ब्लैक थोड़ी है वो, हस्बैंड से थोड़ा ज़्यादा ब्लैक था, लेकिन मेरा हस्बैंड इतना भी ब्लैक नहीं है। अब लैनजैन एकदम से अपने हस्बैंड को केक से कंपेयर करने पे थोड़ा कॉन्शियस हो गया था। और तुमने फिर सारा खा लिया? नहीं सारा थोड़ी खाऊंगा मैं, इतना बड़ा थोड़ी खा सकता था। तो फिर ज़रूर तुम्हारे हस्बैंड ने तुम्हें और टॉर्चर किया होगा। अरे क्यों ही टॉर्चर करेगा वो, इनफैक्ट मैंने तो आधे से ज़्यादा उसे भी खिला दिया था। और आप जॉन तो चोप के उछल ही पड़ा था, उसे बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि सब क्या ही हो रहा है। लैनजैन जो कि अपनी रात की कहानी मज़े से उसकी बहनों को सुनाए जा रहा था और उसके अंदर के भाई की गैरत जाग उठी। तुम बहुत ज़्यादा बेशर्म हो रहे हो, तुम्हें शर्म भी नहीं आ रही, क्या ही बोले जा रहे हो, वो भी लड़कियों के सामने। तो क्या बोला मैंने? तुम कौन सी बातें कर रहे हो? मैंने क्या बोला? मैंने तो यही बोला कि हम चॉकलेट केक लाए थे जो कि इतना ज़्यादा ब्लैक था, मैंने आधे से ज़्यादा खुद खाया, मेरे हस्बैंड ने मुझे ज़बरदस्ती ठूँस ठूँस के खिलाया और मैंने उसको भी खिला दिया। तुम लोग क्या समझे थे? तुम केक की बात कर रहे थे। शीना जो कि एकदम से मायूस ही हो गई। तो और किसकी बात करूँगा मैं? मुझे लगा। तुम्हें क्या लगा?
नहीं, मुझे कुछ भी नहीं लगा। चलो मीना, क्लास में चलते हैं। चलो जैन, क्लास में जाने का टाइम हो गया है, आ जाओ जॉन। वो बस अपनी शर्मिंदगी छुपाते छुपाते अब क्लास में जा रहे थे और जैन को बिल्कुल भी नहीं समझ आ रहा था उसने क्या ही बोला था। वो तो बस केक की बात कर रहा था ना, और वो क्या समझ रहे थे। बहुत ही डर्टी माइंड लोग हैं, हम्म, बहुत ही गंदे लोग हैं। वो बस इतना ही सोच रहा था। वो श्यान जो कि अब आजकल जल्दी घर आ जाता था और आंटी जो कि लंच बनाने में बिज़ी थी। थैंक गॉड आज कुछ अच्छा ही खाने को मिलेगा, उसने दिल ही दिल में सोचा था। और वो अब सोफे पे बैठ ही गया था और आंटी जो कि उसके लिए लंच ले ही आई थी। आंटी रुक जाए ना, जैन आ जाएगा फिर मैं उसके साथ ही करूँगा। क्यों, तुम अकेले नहीं खा सकते क्या? पहले भी तो अकेले ही खाते थे ना। हाँ अकेले खाता था, लेकिन अब तो वो मेरे साथ है ना, हम दोनों इधर रहते हैं तो इकट्ठे खाना चाहिए ना हमें। वैसे तुम इतने समझदार हो, सब पता है तुम्हें, लेकिन पता नहीं तुम्हारा दिमाग उस तरफ क्यों ही नहीं जाता। किस तरफ जाएगा आंटी? क्या बोलना चाहती हैं आप? मैं यही बोलना चाहती हूँ मेरे प्यारे बच्चे कि कब तक तुम साथ रह के भी, पास रह के भी साथ नहीं रहोगे। मतलब मतलब ये क्या तुम यहीं रुके रहोगे? अपनी शादी को थोड़ा आगे नहीं बढ़ाओगे? कैसे आगे बढ़ाएं आंटी? क्या कहना चाहती हैं आप? तुम इतने छोटे बच्चे नहीं हो, मैंने देखा है तुम कैसे हर वक्त पास लड़ते झगड़ते रहते हो। मैं नहीं लड़ता, वो ही पास लड़ने पे आ जाता है और फिर मुझे उसका जवाब तो देना ही होता है। आपने देखा वो कैसे मुझसे बात ज़ुबान दराजी करता रहता है। बेटा वो छोटा है, तुम्हें समझना चाहिए। और वैसे भी अगर तुम अपने रिश्ते को थोड़ा टाइम दोगे, स्पेस दोगे, तभी तो वो आगे बढ़ेगा ना। और तुम लोगों के बीच में इतना एज गैप है, वो यहाँ अपने घर वालों से दूर, सब से दूर अकेला तुम्हारे साथ रहता है, तो तुम्हें नहीं लगता उसकी भी कुछ एक्सपेक्टेशन होंगी? तो मैं क्या करूँ अब, मैं उसकी अम्मी तो नहीं बन सकता ना। हाँ तुम अम्मी नहीं बन सकते, लेकिन हस्बैंड तो बन जाओ ना। तो क्या बनूँ मैं, कैसे करूँ मैं उसके लिए कुछ, क्या करूँ बताएं मुझे। मैं साफ तो करता हूँ। उसे कॉलेज में दाखिल करवा दिया मैंने, उसके पढ़ने के लिए उसको बुक्स ला के दी, हर चीज़ ला के देता हूँ। वो घर में आराम से रहता है और दिल हो तो काम कर लेता है, दिल हो तो नहीं, वो बहुत ज़्यादा काम करता है। अच्छा ठीक है, काम कर लेता है, मैंने तो उसे नहीं बोला करने को, कुछ भी तो नहीं कहता मैं उसे। हाँ तो क्यों?
ऐसे थोड़ी होता है। तुम उसे बोला करो, वो तुम्हारी वाइफ है, उसे अपने साथ अटैच करो, उससे प्यार करने की कोशिश करो। ना मुझसे नहीं प्यार होता उससे। क्यों नहीं होता? वो इतना क्यूट है, इतना अच्छा है, और अगर तुम उसके लिए थोड़ा सा एफर्ट करोगे, थोड़ा सा उसको प्यार दोगे, तो देखना वो बहुत जल्दी तुम्हारे साथ ठीक हो जाएगा। वो दिल का बुरा नहीं है, बस वो ज़ुबान का थोड़ा तेज़ है। और रही बात तुम्हारी, तो तुम खुद देख लो, तुमसे छोटे बहन भाई तो बहुत जल्दी माँ बाप बन गए ना। तुम्हारी बहन जो अब तीसरा बच्चा पैदा करने वाली है और बहुत जल्द शायद वींग ही प्रेग्नेंट हो ही जाएगा। वो दोनों आपस में कितने ज़्यादा अच्छे हैं, कितने ज़्यादा खुश हैं, तुमने खुद ही तो बताया था। और तुम सबसे बड़े होकर अभी तक वैसे ही हो। तुम्हारा दिल नहीं करता कोई तुम्हें प्यार करे, तुम्हारे साथ टाइम स्पेंड करे, कोई तुम्हारा इंतज़ार करे। हाँ, इंतज़ार तो वो करता है ना, रात के डेढ़ डेढ़ बजे उठ के मेरा इंतज़ार करता है, मुझे नूडल्स भी बना के देता है। हाँ तो और और क्या चाहिए तुम्हें? वो कहीं ना कहीं अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहता है, वो कोशिश कर रहा है तो तुम्हें भी करनी चाहिए। जब वो इतना कुछ करता है, तुम्हारे लिए आधी रात तक जागता है, ये जानते हुए भी कि उससे सुबह कॉलेज जाना होता है, फिर भी तुम्हारे लिए रुकता है, तो तुम्हें नहीं लगता तुम्हें भी कुछ करना ही चाहिए? थोड़ा खुद को बदलो, इतना ज़्यादा रूड और स्ट्रिक्ट मत बनो। वो कोई तुम्हारा ट्रेनी नहीं है जिसके साथ तुम ऐसे फौजियों की तरह रहो, समझ गए तुम? आंटी उसे समझा के जा चुकी थी और अब वो श्यान को आंटी की बातें सही लग रही थी। हाँ सही कहा उन्होंने, क्या मैं थोड़ी एफर्ट करूँ? लेकिन अगर वो और ज़्यादा उछल पड़ा तो वो तो मुझसे ऐसे दूर भागता है जैसे मैं कोई बिजली की तार ही हूँ। चलो मेजर, आप थोड़ा रोमांटिक बनने के लिए रेडी हो जाओ। हाँ हाँ, उसको देख के रोमांस का तो क्या ही ख्याल आएगा, और अगर बंदा थोड़ा टच ही कर ले तो ऐसे उछल पड़ता है जैसे अभी मार ही जाएगा। क्या करूँ मैं, इतनी छोटी बीवी मेरे लिए मिली थी मेरे घर वालों को। वो बात सोच के खुद इरिटेट हो रहा था, क्या ही मैं रोमांटिक हूँ उसके साथ, नन्ना मुन्ना सा कहीं का। वो अब सोच के बस बैठ ही चुका था और अब उससे इंतज़ार करना था। जैन के आने में अभी आधा घंटा था और वो बस अब बैठ के टीवी देखने लगा। हाँ और क्या टाइम पास करना था उसने। विंग और वांगजी जो कि अपनी मज़े वाले नाइट स्पेंड करके घर आ ही चुके थे और विंग जो के पास है शर्मा शर्मा के फिर रहा था। हाँ रात को वो जितना ज़्यादा शेमलेस था वो उतना ही ज़्यादा शर्मीला था और सब लोग देख ही रहे थे उसकी हरकतों को, लेकिन कोई कुछ बोलेगा ही क्यों।
उनके पास नॉर्मल लाइफ थी ना, वो एक दूसरे के साथ खुश थे और बाकी सबको क्या ही चाहिए था। विंग जो कि यहाँ से वहाँ बस काम किए जा रहा था। कॉलेज से आने के बाद उसने मामा के साथ मिलके लंच भी बना दिया था। हाँ, उसे खाना बनाना आता था, उसकी मामा ने सिखा दिया था और सासू माँ ने कितना ही मना किया था ना, लेकिन उसने बोला नहीं वो ज़रूर काम करेगा। हाँ, उसे अच्छी वाइफ जो बनना था अपने चुन्नू के लिए। और अब वो सब जैसे लंच ही कर रहे थे और विंग जो कि उनको सर्व कर रहा था अपनी सासू माँ के साथ मिलके। और ये उनके घर का ट्रेडिशन था, चाहे जितने ज़्यादा सर्वेंट हों, लेकिन खाना तो फिर घर की बहुएं ही बनाएंगी ना, और वही सबको सर्व करेंगी, और किसी के हाथ का खाना नहीं खा सकते वो। खाना खाते खाते अचानक ही नानू का मोबाइल बज उठा था और विंग ने वो उन्हें पकड़ा भी दिया था और वो कॉल सुन के तो हाथ से ज़्यादा ही खुश हो रहे थे। क्या हुआ नानू, बहुत ज़्यादा खुश लग रहे हैं आप? विंग ने पूछा। हाँ वो आ रहा है ना मेरा बेटा। आपका बेटा? मामू आ रहे हैं क्या? वांग जी एकदम से एक्साइटेड हो गया था। हाँ वो आ रहा है, अमेरिका से आ रहा है वो। कौन, मुझे भी कुछ बताएंगे क्या? विंग को समझ नहीं आ रही थी। अरे मेरे मामू हैं ना, वो आ रहे हैं। कौन से मामू? अरे वो मेरे मामू हैं ना छोटे वाले, मामा से छोटे थे वो, तो वो कब से पास अमेरिका में गए हुए थे स्टडीज़ के लिए और अब वो उनकी कंप्लीट हो गई हैं तो वो वापस आ रहे हैं। ओह अच्छा अच्छा, और वो आप यहीं रहेंगे क्या? हाँ यहीं रहेंगे, क्योंकि नानू ने अपना घर तो सेल आउट कर दिया है ना, और नानू तो हमारे साथ ही रहते हैं, तो वो कहाँ ही भी जाएंगे, यहाँ पे ही रहेंगे। अच्छा ये तो बहुत अच्छी बात हो गई। हाँ वो आपसे बहुत ज़्यादा जल्दी देखिएगा फ्री हो जाएंगे, वो बहुत अच्छे हैं और वो सेम आपकी एज के ही हैं। अच्छा सच में क्या? हाँ बिल्कुल, वो आपकी एज के हैं और देखना आपकी उनसे बहुत जल्दी दोस्ती हो जाएगी। वांग जी विंग को बता रहा था और विंग जो अब दोबारा से कामों में बिज़ी हो गया था। हाँ अच्छा है, कुछ दिन उसे भी कंपनी मिल जाएगी और वांग जी के मामू और उसके मामू एक ही है ना। हाँ मामू, मैं भी मामू बोलूँगा क्या? उसने दिल में सोचा था। अरे नहीं मैं क्यों बोलूँगा, मैं उन्हें नाम से ही बुलाऊंगा, जो भी नाम हुआ उनका। जैन अब घर आ चुका था और उसने देखा वो शान तो पहले से ही सोफे पे बैठा हुआ है। आप इतनी जल्दी आ गए क्या? हाँ बस काम थोड़ा कम था, आज कुछ जवान छुट्टी पे गए हुए हैं तो मेरा काम भी थोड़ा था तो मैं आ गया। और तुम बताओ कैसी चल रही हैं तुम्हारी स्टडीज़? अच्छी चल रही हैं, टेस्ट हुए हैं हमारे, देखिए क्या रिज़ल्ट आता है। अच्छा चलो जल्दी से फ्रेश हो जाओ, फिर हम लंच करेंगे। लंच आपने नहीं किया क्या? नहीं मैं तुम्हारा वेट कर रहा था, मैंने सोचा हम मिल के खाएंगे।
अच्छा मैं अभी आता हूँ। जैन जो एकदम से खुशी हो गया था। ओह तो फाइनली कोई है जो उसका वेट कर रहा था और उसने उसके लिए खाना भी नहीं खाया। वो जल्दी जल्दी फ्रेश होके आ चुका था, फिर आंटी ने लंच लगा ही दिया था और अब वो चुपचाप लंच करके अपने रूम में चले गए थे। थोड़ी देर उन्हें रेस्ट करना था, फिर शाम को जैन पढ़ाई करेगा और वो शियान क्या ही करेगा, वो अपनी फायरिंग की प्रैक्टिस करेगा। हाँ और ही तो कुछ करना नहीं था उन्होंने, यही करेंगे वो। वो अपने रूम में आ चुके थे और वो शियान जो कि अब थक ही चुका था, उससे थोड़ी देर रेस्ट करना था और वो लेट गया जबकि सैन जो कि कंप्यूटर के आगे बैठ गया था और उसने प्रिंटर भी ऑन कर लिया। क्या करने लगे हो तुम? मेरे कुछ असाइनमेंट्स हैं, मैं वो बस उनके प्रिंट निकालने जा रहा हूँ, मुझसे लिखा नहीं जाता ना। अच्छा ठीक है, चलो कर लो, फिर मैं सोने लगा हूँ, मुझे थोड़ी देर बाद उठा देना, मुझे प्रैक्टिस करनी है। ठीक है उठा दूँगा। वांग जी जो कि आप अपने कंप्यूटर पे बिज़ी हो गया था और वो शियान जो कि आप आंखें बंद किए सोने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उसकी ठक ठक की आवाज़ें और प्रिंटर की आवाज़ तो जैसे उसे सोने ही दे रही नहीं थी। हाँ क्या ही करूँ मैं, इस पढ़ाकू के चक्कर में मैं सो भी नहीं सकता। लैन जो कि आप प्रिंट निकाल रहा था और फिर पता नहीं कंप्यूटर को क्या ही हो गया था, वो क्यों ही चल ही नहीं रहा था, रुक ही गया था जैसे। वो पास देख रहा था, काम तो हो ही चुका था लेकिन ये कंप्यूटर तो जैसे एक जगह पे अटक ही गया था, वो बहुत ही चले जा रहा था। और फिर लैन सैन जो कि अब देख रहा था कंप्यूटर की तरफ और खुद बहुत पास उस पर ऐप्स खुले ही जा रही थी। ये क्या हो गया? वो कंप्यूटर जो कि टच स्क्रीन के साथ था, स्मार्ट कंप्यूटर जो था, वो अब खुद ब खुद पास चलता ही जा रहा था, चलता ही जा रहा था और उस पर जाने कौन कौन सी चीज़ें आ ही जा रही थीं। जैन जो कि हाथ से ज़्यादा इरिटेट हो रहा था और फिर अचानक ही उस पर YouTube खुल चुकी थी। अरे ये क्या चीज़ है, मनहूस कहीं का। उसने एकदम से कंप्यूटर को जैसे हाथ ही मारा था और फिर एक वीडियो जो कि ऑन ही हो चुकी थी और जो कुछ उस वीडियो में था उसे देख के तो जैन के हाथों के क्या उसके सारे के सारे तोते ही उड़ चुके थे। ये क्या लग गया था, ये क्या ही ऑन हो गया। वीडियो जो कि पूरे ज़ोरों शोर से चल रही थी और जो कुछ उसमें हो रहा था उसके देख देख के तो जैन का तो जैसे पूरा का पूरा खून उसके फेस पे इकट्ठा हो गया था, वो रेड पड़ चुका था। ये सब क्या ही हो रहा था। आगे जो कि कोई हाँ वही वाली मूवी चलना स्टार्ट हो गई थी और वो रुक भी नहीं रही थी। उसने एकदम से कंप्यूटर को बंद करना चाहा था लेकिन उसको पता नहीं क्या ही बीमारी पड़ गई थी जो कि वो ना आगे हो रहा था ना पीछे हो रहा था और आगे वो बेशर्म लोगों की बेशर्मी बस चलती जा रही थी। अरे वो चलनी थी तो चलती, लेकिन उस उनकी आवाज़ें तो कितनी ज़्यादा ही बुरी थी। उसने एकदम से कानों पे जैसे हाथ ही रख लिए थे।
और वो शान जो कि एकदम अजीब अजीब सी आवाज़ें सुन के जैसे अलर्ट ही हो गया था। वो उठ के आ गया और उसने क्या ही देखा, उसकी प्यारी पढ़ाकू लड़ाकू सी वाइफ क्या ही देख रही थी। ये क्या देख रहे हो तुम? वो एकदम उसके पीछे आके जैसे जिन की तरह खड़ा हो गया था और जैन जो कि गड़बड़ा ही गया, उससे तो बोले नहीं जा रहा था। ये पता नहीं कैसे लग गया, मैंने कुछ नहीं किया, इसको बंद करें प्लीज़, बंद करें इसे। और वो तो कितना ही ज़्यादा कितना ही ज़्यादा बुरा फील कर रहा था। उसका हस्बैंड क्या ही सोचेगा, वो कैसी चीज़ें देख रहा है। हाँ वो यही सोचेगा ना कि वो उसके पीछे यही सब काम करता रहता होगा। मैंने कुछ नहीं किया, I swear मैंने इसको नहीं चलाया, ये वो चल गया। वो जैसे रोने वाला हो गया था। फिर वो शान जो कि उसकी ऐसी हालत देख के अब स्माइल ही कर रहा था। इट्स ओके, मैंने कुछ बोला क्या? हम्म नहीं बोला ना, चलो इसको बंद करते हैं। और फिर वो दोनों बस उसको बंद ही करने वाले थे और जैन का हाथ तो जैसे कांपे ही जा रहा था वो सारी चीज़ें देख के। और वो जो वीडियो में बंदे थे वो तो जैसे सदियों के भूखे थे जो कि एक दूसरे को बस किस किए ही जा रहे थे, किए जा रहे थे और मजाल है छोड़ने का नाम ले रहे हूँ। वो शान जो क्या जैन की चेयर के पीछे से ही उसके ऊपर थोड़ा सा झुका अब कंप्यूटर को बंद ही कर रहा था और जैन जो कि वो सारा मंजर देख के जैसे अजीब से ट्रांस में चला गया था और वो शान को भी थोड़ी अजीब अजीब सी फीलिंग हो रही थी ये सब देख के। हाँ वो सब कितना ज़्यादा अजीब था लेकिन कितना ज़्यादा मज़े का भी लग रहा था ना। और वो दोनों खड़ूस लोग जो कि शादीशुदा होते हुए भी बस ऐसे ही थे, सड़े हुए कहीं के। और शान जो कि अभी तक वहीं पे रुका हुआ था। फिर जैन ने अपना फेस मोड़ के उसकी तरफ देखा जो कि सीधा बस उसकी तरफ देखे ही जा रहा था। अब क्या हुआ, कंप्यूटर तो ऑफ हो गया ना, आप जाएं। हम्म चला जाता हूँ। वैसे वो इतना बुरा भी नहीं था ना। क्या बुरा नहीं था? आई I mean mean, वो अच्छे लग रहे थे ना, कितना प्यार था ना उन दोनों में। वो बहुत ज़्यादा शेमलेस थे, मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगा। हम्म शेमलेस तो नहीं कह सकते, इतना ज़्यादा प्यार था। तुमने देखा वो कैसे ही एक दूसरे की आंखों में डूबे ही हुए थे। और तुम क्या ही समझोगे प्यार को, रोमांस को, तुम जो कि हो ही एक वाइट स्नेक। ऐसा नहीं है, मुझे सब प्यार के बारे में पता है, मैंने बहुत सारी मूवीज़ देखी हैं। अच्छा कौन सी मूवीज़ देखी हैं तुमने? ऐसे वाली देखी हैं? और नहीं ऐसे वाली नहीं देखी मैंने, और भी बहुत सारी मूवीज़ देखी हैं। तो उनमें क्या प्यार नहीं होता? प्यार होता होगा तो फिर कैसा होता है? अगर ये प्यार नहीं है तो फिर वो कैसा प्यार है जो तुमने देखा है? उसमें बस वो थोड़ा थोड़ा ही करते हैं, ये तो बहुत बहुत ज़्यादा कर रहे थे, बहुत ज़्यादा ही कर रहे थे। अच्छा तो क्या थोड़ा थोड़ा करते हैं, ज़रा मुझे भी बताओगे क्या?
क्यों, आपको नहीं पता क्या? आपने नहीं देखी? नहीं, मेरे पास तो टाइम ही नहीं होता था, मैंने तो नहीं देखी। अगर तुम्हें पता है तो बता दो, मेरी भी थोड़ी नॉलेज बढ़ जाएगी। अच्छा हाँ बताता हूँ। मैंने एक मूवी देखी थी ना रोमियो जूलियट वाली। अच्छा क्या होता था उसमें? वो शान जो क्या उसको चेयर समेत खींच के बेड के पास ले आया था और जैन जो क्या पूरा का पूरा अपनी फेवरेट मूवी की स्टोरी सुनाए जा रहा था। हाँ वो दोनों बहुत एक दूसरे से प्यार करते थे। अच्छा उसको छोड़ो, रोमांस के बारे में बताओ ना। हाँ रोमांस के बारे में, वो जो रोमियो है वो बहुत ज़्यादा रोमांटिक था, वो टॉल था, डार्क था, हैंडसम था। डार्क तो नहीं था वो, तो आपको कैसे पता वो डार्क था कि नहीं? अच्छा चलो डार्क ही होगा तुम्हारी देखी हुई मूवी में। मेरे जैसा था क्या? हाँ हाँ थोड़ा आप जैसा ही होगा। अच्छा फिर और वो क्या करता था जूलियट के साथ, ये तो तुमने बताया नहीं। वो जब भी उसके पास आती थी उसने क्या ही करना था, वो उसे एकदम उसकी फेस से ही पकड़ लेता था। ओह अच्छा ऐसे क्या? वो शान ने एकदम अब जैन के करीब होके जैसे उसको पकड़ ही लिया था। हाँ ऐसे ही। जैन जो कि पूरा का पूरा मूवी की स्टोरी में खोया हुआ था। फिर क्या होता था? वो शान आप डायरेक्टली उसकी आंखों में देख रहा था और उसे आंटी के पढ़ाए हुए सबक याद आ रहे थे। हाँ रोमांटिक होना है, थोड़ा रोमांटिक होना है, वो पास दिमाग में खुद को यही याद दिला रहा था और अभी तक जैन ने कोई भी रेजिस्टेंस नहीं की थी। हाँ फिर वो उसे अपने और करीब कर लेता था, बिल्कुल अपने फेस के पास ही। अच्छा ऐसे क्या? अब वो जैन को और ज़्यादा अपने करीब ही कर चुका था और उनके बीच में डिस्टेंस तो बस आधे इंच का ही रह गया था। हाँ बिल्कुल ऐसे। और फिर वो दोनों बिल्कुल एक दूसरे की आंखों में देख रहे होते थे। अच्छा जैसे तुम नहीं देख रहे। मैं मैं क्यों देखूं? मैं क्या जूलियट हूँ? हाँ तो तुम अगर करोगे नहीं तो मुझे पता ही कैसे चलेगा, फिर मैं मूवी को फील कैसे करूँगा, मुझे क्या पता कैसे रोमांस होता है। वो शान उसे बता रहा था। फिर जैन डायरेक्ट उसकी आंखों में देखना शुरू ही हो गया था और अब वो दोनों एक दूसरे के पास आंखों में देखे ही जा रहे थे। और जैन जो कि पहली बार अपनी वाइफ की इतनी प्यारी आंखों को देख ही रहा था जो सीधा उसी की तरफ देख रही थी। फिर क्या हुआ था? फिर जूलियट शर्मा गई और फिर रोमियो ने एकदम से, और इससे पहले कि सैन कुछ बोलता, वो शान ने उसे एकदम जैसे पकड़ के अपने और करीब कर लिया था, बहुत ज़्यादा ही करीब। और अब तो जैसे वो उसके लिप्स को अपने लिप्स से टच कर रहा था।
और फिर ज़रूर रोमियो ने जूलियट को ऐसे किस करने की कोशिश की होगी ना, है ना? हाँ। और फिर जूलियट ने क्या किया था? क्या वो भी तुम्हारी तरह ऐसे खड़ी रही थी? नहीं, उसने भी किस किया था। तो फिर तुम क्यों नहीं कर रहे? मैं मैं क्यों करूं? मैं क्या जूलियट हूँ? थोड़ी देर के लिए इमेजिन कर लो खुद को और मुझे रोमियो समझ लो। आई स्वेयर तुम्हें डिसअपॉइंटमेंट नहीं होगी। वो शान जो कि आप रोमांटिकली अपनी वाइफ की आंखों में देखते हुए बोल रहा था और फिर उसने दोबारा से अपने लिप्स को उसके लिप्स के साथ टच किया था और आपकी बात जैन ने जैसे उसकी ऑफ़र को एक्सेप्ट ही कर लिया था और अब वो जैसे उसके लोअर लिप को साफ करना स्टार्ट हो गया था और वो शान जो कि एकदम जैसे सरप्राइज ही हो गया था और अब वो दोनों जैसे एक दूसरे को किस ही कर रहे थे। हाँ, पहली किस जो कि अपनी मर्ज़ी से अपनी खुशी से की जा रही थी और वो दो मिनट लंबी किस थी जो कि बस चले ही जा रही थी और जैन जो कि आंखें बंद किए बस एंजॉय किए जा रहा था। वो शान ने एक दो बार उसे अलग होने की कोशिश की थी, लेकिन जैन ने तो उसे फिर से पकड़ के अपने करीब ही कर लिया था। वो शान देख रहा था उसकी वाइफ जो कि पहले ठंडी थी एकदम जैसे हॉट ही होती जा रही थी और वो फील कर सकता था उसकी सेंट को जो कि कितनी ज़्यादा स्वीट थी। और उसने जैन को एकदम से चेयर से उठा के अब बेड पे ही रख दिया था और वो वैसे ही अब उसके साथ लेट के उसे किस कर रहा था और किस करते करते उसका हाथ जैसे अब उसकी नेक पे चला गया और वो सच में कितना ज़्यादा ही गर्म था ना। और अब उसका हाथ पास उसकी नेक तक ही नहीं रहा, बल्कि वो तो उसकी शर्ट के अंदर ही चला गया था। वो किस करते करते अपनी वाइफ की पूरी बॉडी को जैसे फील ही कर रहा था और उससे जैसे अब सब अच्छा ही लगने लगा था। और फिर थोड़ी देर के बाद जैन खुद ही दूर हटा था और वो जैसे अब तेज़ तेज़ सांस ले रहा था। अच्छा लगा तुम्हें? वो अब जैन की आंखों में देखते हुए बोल रहा था और हल्का हल्का स्माइल भी कर रहा था। और जैन जो कि एकदम खुशी से सर हिला के बोला, हाँ बहुत अच्छा लगा सच में, thank you thank you so much. और आपको पता है इससे तो सर्दी लगना भी कम हो जाती है। और देखिए मुझे बिल्कुल सर्दी नहीं लग रही, मैं तो एकदम से जैसे कम कम फील कर रहा हूँ। Thank you so much. हम आज के बाद रोज़ ऐसे ही करेंगे, कोई ज़रूरत ही नहीं है गर्म कपड़े पहनने की। ये बहुत अच्छा तरीका है, हम ऐसे एक दूसरे की हेल्प कर सकते हैं ठंड से बचने के लिए। वो कितनी खुशी खुशी बोल रहा था और वो शान जैसे आप मुंह खोले उसकी तरफ देख रहा था।
वो क्या ही रोमांटिक हो इस पागल लड़के के साथ, जिससे रोमांस भी रोमांस नहीं बल्कि कोई सर्दी भगाने का तरीका ही लग रहा था। बहुत अच्छा लग रहा था सच में। आप बहुत अच्छे हो, बहुत अच्छे हो आप, थैंक यू सो मच। वो जैसे अब उसके गाल छू के बोला और wangxian जो कि आप पीछे गिर गया था। गई भैंस पानी में, हो गया रोमांस का सत्यानाश। हाँ, और आंटी के पढ़ाए हुए सबक पे काम करो, यही होना था। वो आप दूसरी साइड पे मुंह करके आप चुपचाप सो ही रहा था। हाँ, ये होगा रोमांटिक मेरे साथ, ये देगा मुझे बच्चे, पागल कहीं का। और फिर पीछे से जैन ने उसे हक भी कर लिया था। अब ये क्या कर रहे हो तुम? अरे आज हमारे केमिस्ट्री के टीचर ने पढ़ाया था कि हीट कैसे ट्रांसफ़र करते हैं और बॉडी से बॉडी। ये चुप कर जाओ तुम, बकवास बंद करो, सो जाओ चुप करके आप। हम्म, जैन की बातें सुन के तो wangxian का जैसे दिमाग आप उड़ ही गया था, बगैरत कहीं का। और विंग और वांगजी इधर अपनी लाइफ मज़े से जी रहे थे। दो दिन ही गुजरे थे उनकी उस बर्थडे वाली नाइट को कि आज विंग जो के संडे वाले दिन भी बस बेड पे ही पड़ा था। वांगजी जो उसे कितनी बार ही उठाने आ चुका था, लेकिन उसे तो बहुत ज़्यादा ही सर्दी लग रही थी और उसका सर भी चकराए जा रहा था। और फिर वांगजी के बार बार कहने पे वो उठ के बाहर आ ही गया था। नानू और मम्मी पापा सब लॉन में बैठे हुए थे और आज शायद मामू भी आने वाले थे। और विंग जो कि नानू के पास बैठने वाला था कि एकदम उसका दिल घबराया था और उसने जल्दी से पीछे होने की कोशिश की थी, लेकिन कांड हो ही चुका था और उसने सीधा नानू के पाँव के ऊपर ही आप उल्टी फरमा दी थी। और नानू जो कि गुस्से से उसकी तरफ देख रहे थे और विंग जो कि आप डर के मारे उन्हें देख रहा था। हाँ I am sorry नानू, मैं अभी साफ कर देता हूँ। वो शायद अब नीचे झुकने ही वाला था, लेकिन इससे पहले ही एक और भी आ चुकी थी और अब दूसरे पाँव पे भी गंदगी फैल ही चुकी थी। और वांगजी जो कि आप सारी पीट के रह गया। हाँ अच्छा हो गया। और नानू तो पहले ही विंग को इतना खास कोई प्यार नहीं करते थे, वो तो बस उसे वांगजी के लिए बर्दाश्त कर रहे थे या फिर जैन के लिए। और अब तो जैसे विंग ने अपने पाँव पे खुद ही कुल्हाड़ी मार डाली थी। विंग जो कि शर्मिंदा शर्मिंदा साहब नानू की तरफ देख रहा था। अब नानू जो कि उसे डांटने ही वाले थे, वो गुस्से से उसकी तरफ देख रहे थे और एकदम विंग तो जैसे अपना सर पकड़ के पीछे गिर चुका था और वांगजी अगर उसे ना पकड़ता वो ज़रूर गिर के चोट ही लगवा लेता। ये क्या हो गया आपको क्यूटी, आप ठीक तो हो ना? वो उसे बार बार हिलाए जा रहा था, लेकिन क्यूटी ने आप कहाँ ही हिलना था, वो तो बस बेहोश हो चुके थे। और नानू जो कि एकदम सारी अपना गुस्सा भूल कर खुशी से जैसे अब डांस करने लगे थे। ओ नो, ये क्या हो गया, ये बहुत अच्छा हो गया। वांगजी जाओ, भाग के जाओ, अपनी इस वाइफ को हॉस्पिटल लेके जाओ। मुझे लगता है, मुझे लगता है बस अब मैं पर नाना बनने ही वाला हूँ। पर नाना या परदादा, क्या बनूंगा मैं, जो भी बनूंगा बस जल्दी से बना दो मुझे।
लेके जाओ इसे। वांग जी जो कि कुछ समझा कुछ नहीं समझा, लेकिन वो विंग को हॉस्पिटल लेके तो जा ही चुका था। और फिर डॉक्टर ने चेक करके वांग जी को एक रिपोर्ट ही दी थी और उसे बताया था, कांग्रेट्स मिस्टर लैन प्रेग्नेंट हैं। मिस्टर लैन? वांग जी आप सोच रहा था, डॉक्टर तो बस चला ही गया था, बहुत ही ज़्यादा कोई बिजी डॉक्टर था, भला पूरा नाम तो बता जाता। मिस्टर लैन कौन? वो तो मैं हूँ। या गगा? ओ माय गॉड, गगा प्रेग्नेंट हो गए क्या? विंग का तो अभी कुछ पता नहीं है, चलो गगा से फ़ोन करके उनको मुबारक दे देता हूँ। उसने जल्दी जल्दी बिना सोचे समझे आप खुशी खुशी जैन को कॉल मिलाई थी। जैन जो कि बस अभी लेटा ही हुआ था वो शियान के साथ उसे हक किया हुए उसने एकदम कॉल उठाई थी और वांग जी ने जल्दी से अब वीडियो कॉल ऑन कर ली थी। कांग्रेट्स काका, मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। किस बात पे खुशी हो रही है तुम्हें? जैन बोला था और मुशियान जो कि अब उठ ही गया था। हाँ संडे था तो आज वो भी फ्री था और वो बस ऐसे ही एक दूसरे को हक करके तो सोते थे ना सर्दी भगाने के लिए। तुम्हें इस बात से खुशी हो रही है कि हम दोनों साथ में हैं? हाँ हाँ इस बात से भी खुशी हो रही है और मैं इतना ज़्यादा खुश हूँ कि आप प्रेग्नेंट हो, मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा। मैं प्रेग्नेंट हूँ? वो एकदम जैसे हैरान हुआ था और मुशियान उसकी तरफ देख रहा था। तुम कैसे प्रेग्नेंट हो गई और कब प्रेग्नेंट हुए? तुमने मुझे क्यों नहीं बताया और कैसे ही प्रेग्नेंट हो गए तुम? बताओ, मैंने तो तुम्हें किसी किया था और क्या किया मैंने तुम्हारे साथ? वो शियान जो कि एकदम से बोल रहा था और जैन जो आप वांग जी की तरफ देख रहा था। चुन्नू क्या पागलपन है ये, मैं कोई प्रेग्नेंट नहीं हूँ और तुम कैसे बोल सकते हो ऐसे? तुम्हें किसने बताया मैं प्रेग्नेंट हूँ? अरे डॉक्टर बता के गया ना मिस्टर लैन प्रेग्नेंट है। तो मिस्टर लैन कौन है? मैं हूँ क्या? तो आप नहीं है क्या? आप ही तो मैं क्या ना हमारे घर में आप ही तो मिस्टर लैन है ना। पागल, ये कोई मिस्टर लैन नहीं है, या मिस्टर वी है, ये मेरी वाइफ है और मिस्टर लैन अगर तुम नहीं हो तो वो ज़रूर तुम्हारी वाइफ यानी कि मेरा भाई है। वो शियान उसे समझा रहा था और एकदम जैसे उछल पड़ा। तो यानी कि विंग प्रेग्नेंट है, ओ माय गॉड। और अब वांग जी की मोटी अकल में बात आ गई, लेकिन वो तो मिस्टर लैन नहीं है। पागल खड़ूस गधे कहेंगे, वो तुम्हारी वाइफ है तो तुम्हारा ही अब नाम यूज़ करेगा ना। तो अब तुम लोग कौन हो? तुम लैंस हो ना, तो वो कौन है? वो वी हिंग है। वो वी हिंग नहीं लैन हिंग है। अब दफा हो जाओ, कॉल बंद करो और मेरे भाई को जल्दी से बात करवाओ मुझसे। वो शान जो कि एकदम से खुशी हो गया था और वांग जी वो जो उससे ज़्यादा खुश हो रहा था। तो मैं डैडी बनने वाला हूँ। ओ माय गॉड, बिग मामा ने लिटिल डैडी को पापा बना ही दिया। वो खुशी खुशी अब उछलता कूदता विंग के पास जा रहा था, लेकिन विंग तो अभी तक जैसे बेहोश ही था। और फिर उसने हुशियान को दिखाया, ये ले मामा तो अभी तक सो रही हैं, आप डैडी से ही बात करें, मुझे इस डैडी से बात करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, कॉल रखो तुम, मैं बाद में खुद बात कर लूँगा। वो शियान ने कॉल बंद कर दी थी और अब वो।
हम्म, अपनी वाइफ की तरफ देख रहा था। कुछ शर्म कर लो तुम, शर्म कर लो कुछ। मैं क्यों शर्म करूं? जैन को एकदम से हैरानी हुई थी। वो तुम्हारा छोटा भाई वो बाप बनने वाला है। अरे तो उसमें मैं क्यों शर्म करूं? शर्म तो उसको करनी चाहिए थी, और वो शर्म करे क्यों? अरे वो हस्बैंड है, उसने जो कुछ भी किया टिंग टोंग अपनी वाइफ के साथ किया, किसी गैर के साथ थोड़ी किया। और शर्म की इसमें बात ही क्या है? अच्छा, जब इसमें शर्म की कोई बात नहीं है तो तुम्हें अपनी दफ़ा क्या तकलीफ़ हो जाती है? मुझे कोई तकलीफ़ नहीं होती, और शर्म तो आपको भी आनी चाहिए। आपका भी छोटा भाई प्रेग्नेंट है और आपकी बहन जो कि आप तीसरा बच्चा पैदा करने जा रही है, लेकिन आपको भी शर्म नहीं आ रही। तो मैं क्यों शर्माऊँ? हाँ तो मेरा भाई क्यों शर्माए? वो तुमसे छोटा होके बाप बन रहा है। वो बाप बन रहा है क्योंकि उसकी वाइफ प्रेग्नेंट है। तो आप भी मान जाएं, मैं बाप कैसे बनूं? मेरी वाइफ प्रेग्नेंट नहीं है, तो आप भी कह दें, मैं क्या करूं इसमें? कर दूं क्या?